हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में संविधान और शासन से महत्वपूर्ण चैप्टर प्रस्तावना पढ़ने वाले हैं। प्रस्तावना जिसे उद्देशिका भी बोला जाता है और इंग्लिश में इसे PREAMBLE बोला जाता है, ठीक, ये पढ़ने वाले हैं। और यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। वीडियो के लास्ट में कुछ क्वेश्चन भी मैं आपसे लगवाऊंगा और आपको क्वेश्चन ध्यान से लगाना है, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं। छोटा चैप्टर है और आराम से इस चैप्टर को आपको एक ही बार में देखकर याद हो जाएगा। सबसे पहले जो प्रस्तावना है ये संविधान का दार्शनिक आधार है, ठीक। इसमें दार्शनिक आधार आपको देखने को मिलेगा, फिलोसफी, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव के नाम से आपको संविधान सभा में प्रस्तुत किया गया था। कब किया गया था? तो 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया था। और ये जो प्रस्तावना है ये अमेरिकी संविधान के प्रस्तावना पर आधारित है, ठीक, ये याद रखिएगा। स्वर समिति से इसे स्वीकार कर लिया गया संविधान सभा द्वारा 22 जनवरी 1947 को। तो दोनों डेट याद रखिएगा। आपको पता है संविधान सभा में कि संविधान सभा की प्रथम बैठक हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, जिसकी अध्यक्षता जो किए थे अस्थायी तौर पर सच्चिदानंद सिन्हा किए थे, वो बिहार से ही थे। और दो दिन बाद ही इसकी 11 दिसंबर 1946 को आपको अस्थायी तौर पर अध्यक्षता जो किए थे डॉक्टर राजेंद्र बाबू किए थे, राजेंद्र प्रसाद जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी बने बाद में, ठीक। और इसके दो दिन बाद ही प्रस्तावना में इसके 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था और 22 जनवरी 1947 को स्वीकार कर लिया गया था स्वर समिति से। संविधान की प्रस्तावना संविधान की आत्मा है, या याद रखिएगा। प्रस्तावना में अब तक मात्र एक बार संशोधन भी किया गया है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976। और ये संशोधन में आपको तीन वर्ड जोड़ा गया था। क्या क्या जोड़ा गया था? तो ये जोड़ा गया था अखंडता, पंथ निरपेक्ष और समाजवादी, तीन शब्द जोड़े गए थे। यहाँ पर देख सकते हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव संकल्प में जो आदर्श प्रस्तुत किए गया उन्हें ही संविधान की उद्देशिका में शामिल कर लिया गया। संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा यह संशोधित कर उद्देशिका निम्न प्रकार के है। जो संशोधन के बाद उद्देशिका है वो इस प्रकार के है। देखिए, हम भारत के लोग, तो सत्ता के प्रमुख केंद्र कौन है? हम भारत के लोग हैं। ये हम भारत के लोग से स्टार्ट होता है। भारत को क्या बनाना चाहते हैं? तो भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, ये समाजवादी पंथ निरपेक्ष, ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था संविधान ये 1976 में। समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसमें समस्त नागरिकों को, समस्त नागरिक, यहाँ देखिए भारत के समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, तो तीन प्रकार का न्याय, कौन कौन? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। किसका? तो विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त करने के लिए उन सब में कौन? तो प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता भी प्राप्त करने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता, जो अखंडता ये शब्द है ये भी आपको बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में जोड़ा गया, सुनिश्चित करने वाली बंधुता, ठीक, बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर, यहाँ से देखिए, दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, याद रखिएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, मिति मार्ग शुक्ल सप्तमी 2006 विक्रमी को एदत द्वारा इस संविधान सभा को क्या अंगीकृत अधिनियमित और आत्मप्रीत करते हैं। तो इस दिन संविधान के कुछ प्रावधान भी लागू हो गए थे और इसी दिन संविधान को जो है ये संविधान सभा द्वारा अंगीकृत, अधिनियमित और अंतप्रीत किया गया था। ठीक, संविधान बनकर तैयार हो गया था, लेकिन पूर्णतः संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, जिसे हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। उसका वो भी आपको जाएगा तो 1930 में 26 जनवरी को ये स्वाधीनता दिवस मनाया गया था सबसे पहले, तो उसी को आपको याद करने के लिए ये छब्बीस जनवरी को रखा गया था डेट कि इसी में पूर्णतः संविधान लागू होगा। ऐसे छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही संविधान के कुछ प्रावधान लागू हो गए थे। संविधान के जो मुख्य बातें हैं प्रस्तावना के, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संविधान के प्रस्तावना को संविधान का क्या कहा जाता है, कुंजी कहा जाता है। प्रस्तावना के अनुसार संविधान के आपको अधीन समस्त शक्तियों के केंद्र बिंदु और स्रोत भारत के लोग हैं। ठीक, तो प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधीन समस्त शक्तियों के केंद्र बिंदु और स्रोत जो है ये भारत के लोग ही हैं। प्रस्तावना में लिखित शब्द क्या है, हम भारत के लोग। इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और अंतप्रीत करते हैं। भारतीय लोगों द्वारा सुरक्षित संप्रभुता किसमें है, तो हम भारत के लोग में उद्घोष करता है यही। ठीक, प्रस्तावना में, ठीक, शुरुआत भी होता है आपको हम भारत के लोग से। प्रस्तावना को न्यायालय में प्रवर्तित नहीं किया जा सकता। जैसे आपको फंडामेंटल राइट है, अगर उसका उल्लंघन होता है तो आप न्यायालय में जा सकते हैं, इसे न्यायालय में प्रवर्तित नहीं किया जा सकता। यह निर्णय यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल उन्नीस सौ सत्तावन के निर्णय में घोषित किया गया था, यह याद रखिएगा। अब बेरुबाड़ी यूनियन बात देखिएगा, बेरुबाड़ी यूनियन बाद 1960 में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो या संविधान की भाषा को समझने में संदिग्धता आए, वह प्रस्तावना को विधिक निर्वाचन में सहायता ली जा सकती है, इसकी संविधान प्रस्तावना जो है उसकी सहायता ली जा सकती है। बेरुबाड़ी के बाद में ही सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना, इसमें आपको इसलिए विधायिका प्रस्तावना में संशोधन नहीं कर सकती, ये आपको बेरुबाड़ी मामला में ही पता आपको था कि ये आपको संविधान का अंग नहीं है इसलिए संशोधन नहीं कर सकती। परंतु सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती, केशवानंद भारती आपका महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाता है कि केशवानंद जो है ये आपको केरल से थे, मठाधीश थे, अभी इनका मृत्यु हुआ है, फिलहाल आजकल में मृत्यु हुआ है, तो इस भी, इसे भी याद रखिएगा। तो ये केस जो है बहुत महत्वपूर्ण है, जहाँ से बेसिक स्ट्रक्चर निकल कर आया था संविधान का। तो भारतीय बनाम केरल राज्यवाद 1973 में कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, इसलिए विधायिका संसद उनमें संशोधन नहीं कर सकती है। ठीक, जो प्रस्तावना ये संविधान का अंग है इसमें संशोधन नहीं कर सकती है संसद। ठीक, अब यहाँ पर देखिए केशवानंद भारतीवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने मूल ढांचा, देखिए बेसिक स्ट्रक्चर सिद्धांत दिया और प्रस्तावना संविधान का मूल ढांचा माना। ठीक, केशवानंद भारती केस में ही संसद, यहाँ पर देखिए संसद संविधान के मूल ढांचे में नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकती, नकारात्मक की उसमें आपको कोई नेगेटिव ऐसा संशोधन नहीं कर सकती जिससे कि व्यक्तियों की स्वतंत्रता या संविधान पर उसका नेगेटिव प्रभाव पड़े। ठीक, स्पष्टता संसद वैसा संशोधन कर सकती है जिससे मूल ढांचा का विस्तार और मजबूतीकरण हो, मूल ढांचा और विस्तार हो और उसका मजबूतीकरण हो। नहीं तो पता चलेगा कि संसद को इतना शक्ति मिल गया कि वो पूरा संविधान को ही उलट पलट देगी और कह देगी कि इंडिया को चार भागों में डिवाइड कर दो, तो ये ऐसा काम नहीं कर सकती और ये मील के पत्थर माना जाता है इसमें क्या, तो ये आपको केशवानंद भारती का केस, केशवानंद भारती का केस सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति बहुत काफी बढ़ा दिया, ये भी याद रखिएगा। और विधायिका पर एक अंकुश लगाने के लिए ये केस बहुत बहुत बड़ा, तेरह आपको जजों का बेंच, अभी तक के सबसे बड़ा जज का बेंच जो बनाया गया था, ये अभी तक तेरह बेंच बनाया गया था, तेरह जजों का। ये आपको इसका जो आपका आया था विक्ट्री, इसकी ये, ये हुआ था जो निर्णय हुआ था, ये सात छः के हिसाब से हुआ था।
ठीक, ये भी याद रखिएगा। तो इसे क्वेश्चन पूछता है प्रस्तावना, यहाँ से आपको बेसिक स्ट्रक्चर वाला जो केशवानंद भारती केस है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा इसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र, राष्ट्र की अखंडता तीनों ये शब्द आपको जोड़ा गया था। ठीक, ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी CONSTITUTION भी बोला जाता है। आपके सामने क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा प्रदान की गई है, उसमें, आ, उसकी आत्मा की संज्ञा प्रदान की गई है, क्वेश्चन ये है आपको। ठीक, तो आपके सामने क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को बनाइए कि किसे प्रदान किया गया है, तो प्रस्तावना को ही। ठीक, प्रस्तावना को ही किया गया है, ये याद रखिएगा। पहले के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा है गणतंत्र है, तो गणतंत्र का मतलब क्या होता है, गणतंत्र का मतलब क्या होता है, आपके सामने क्वेश्चन है, लगाइए आराम से। तो राज्य के जहाँ अध्यक्ष वंशानुगत नहीं हो, मीन्स की जहाँ राजा वाला शासन नहीं हो, वहाँ के जो राष्ट्राध्यक्ष है, मीन्स के हमारे जो भारत के राष्ट्राध्यक्ष हैं ये राष्ट्रपति होते हैं और वो चुने जाते हैं अप्रत्यक्ष विधि से लोकसभा और राज्यसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं और विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं अलग-अलग राज्यों के, वो चुनते हैं किनको, तो हमारे राष्ट्रपति जो को। इसलिए भारत जो है गणतंत्र है, लेकिन अगर ब्रिटेन की बात किया जाए तो ब्रिटेन गणतंत्र नहीं है, ये याद रखिएगा, ब्रिटेन रिपब्लिक नहीं है। वहाँ पर राजतंत्र, वहाँ पर जो प्रमुख है वो राजा ही होता है, लेकिन वहाँ पर भी लोकतंत्र है। ये आपको प्रधानमंत्री के हाथ में देखिएगा, ज़्यादातर समझ सकती है प्रधानमंत्री में ही होती है, राजा नाम मात्र का है। दूसरे के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए कि भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा प्रस्तावना में तीन शब्द समाजवादी, अखंडता और धर्मनिरपेक्ष, यहाँ मूलतः पंथ निरपेक्ष जोड़ा जाना चाहिए था, यहाँ पर पंथ निरपेक्ष या समाजवादी और अखंडता शब्द जोड़ा गया, ये कौन सा संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया ये आपको बताना है। ठीक, ये जो है ये जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, याद रखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर है कि भारतीय संविधान लागू हुआ था, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था। देखिए ये डायरेक्ट अगर ऐसे क्वेश्चन दे कि भारतीय संविधान कब लागू हुआ था, तो ये हुआ था 26 जनवरी 1950 को पूर्णतः भारतीय संविधान लागू हुआ था। एक आगे क्वेश्चन मैं कराऊंगा जिससे आपको कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। यहीं पर आत्मप्रीत देता, अधिनियमित देता, ये सब अगर देता कि कब हुआ तो आप 26 को डेट जो है ये आपको नवंबर में लगा सकते थे। ठीक, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, फोर के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र अपनाया है। जो भारतीय संविधान है ये किस प्रकार का लोकतंत्र अपनाया है ये आपको बताना है। तो भारतीय जो संविधान है ये लोकतांत्रिक गणराज्य वाला लोकतंत्र अपनाया है, ठीक, ये याद रखिएगा। तो फाइव के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित होती है। तो भारतीय संविधान के प्रस्तावना PREAMBLE के अनुसार भारतीय संविधान की जो सर्वोच्च सत्ता है ये किसमें निहित होती है, तो ये जो निहित होती है ये आपको किसमें, तो जनता में निहित होती है, क्योंकि ये शुरुआत ही होता है हम भारत के लोग। ठीक, तो इसमें सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि भारतीय संविधान के प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में कौन सा क्रम सही है। इसमें कौन सा क्रम सही है प्रस्तावना के बारे में, इसकी ये आपको प्रस्तावना के कुछ वर्ड है जो कि सजाया गया है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये BPSC का फेवरेट क्वेश्चन बार बार पूछता है। देखिए चौथा ऑप्शन यहाँ पर हाइड हो गया है, चौथा ऑप्शन भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ठीक, ये देख लीजिए चौथा ऑप्शन ये आपको यहाँ पर तीनों ऊपर का ऑप्शन मिलेगा। ठीक, तो यहाँ पर आप देखिएगा इसका आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा सार्वभौम पहले आएगा, फिर सत्ता संपन्न आएगा, फिर समाजवादी आएगा, फिर धर्मनिरपेक्ष, जनवादी, गणतंत्र, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है कि भारतीय संविधान कब अंगीकार किया गया था? भारतीय संविधान जो है ये कब अंगीकार किया गया था? ये देखिए, अंगीकार, अधिनियमित, अंतप्रीत, ये अगर शब्द देता है तो ये आपको हो जाएगा आपको छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ये याद रखिएगा। अगर ये तीनों शब्द देता है, आत्मप्रीत देता है, अधिनियमित देता है या अंगीकार देता है, तो ऐसे में आपको क्या लगाना है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास। अगर ये देगा संविधान कब लागू हुआ था तो छब्बीस आपको छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। ये आपको अंगीकार, अधिनियमित और अंतप्रीत। और अगर पूछे कि संविधान कब लागू हुआ था तो उस समय लागू लगाइएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, क्योंकि उसी दिन पूर्णतः लागू हुआ था, इसलिए हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं उस तिथि को। संविधान के उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? संविधान के उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है ये आपके सामने है। तो संविधान के उद्देशिका में अभी तक एक बार संशोधन किया जा चुका है, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, जो कि जोड़ा गया था तीन शब्द आपको समाजवादी, आपको पंथ निरपेक्ष और अखंडता, तीन शब्द जोड़ा गया था। ठीक, आगे चलते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? देखिए भारतीय संविधान के प्रस्तावना में तो नहीं, यहाँ पर देख सकते हैं हम भारत के लोग, तो भारत है और भारत और इंडिया ये जो है संविधान के भाग वन में भी इसका नाम उल्लेखित है। ठीक, तो ये आपको भारत ही उल्लेखित है भारतीय संविधान के प्रस्तावना में देखिएगा तो। ठीक, तो यहाँ पर इस, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। और सब जो भाग वन देखिएगा तो भाग वन के आर्टिकल वन देखिए संविधान के, उसमें दिया है कि भारत और इंडिया ये दो नाम होगा भारत का। ठीक, तो दस का आंसर ए हो जाएगा। ये सब क्वेश्चन था, क्वेश्चन कैसा लगा जरूर बताइए। अगर कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इसे इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा वो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है, उसे आपको देखना चाहिए क्वेश्चन को और बार बार लगाना चाहिए। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।